Hello everyone, I am Sachin और आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि अगर आप BA programme या ba honours को लेकर बहुत ज़्यादा टेंशन में हो कि आपके लिए क्या ज़्यादा बेहतर रहेगा, आप अगर कंफ्यूजन में हो तो आप एकदम सही वीडियो पे आए हो। यहाँ पे आपको बिल्कुल मैं अच्छे से एनालाइज करके बताऊंगा और आपकी टेंशन पूरी तरीके से ख़त्म हो जाएगी, क्योंकि ये दोनों ही कोर्सेज अपनी अपनी जगह पे सही होते हैं, लेकिन हम बहुत बारी 99% केसेस में गलत डिसीजन ले लेते हैं जिसका पछतावा बाद में होता है। तो आपको बताऊंगा कि यूपीएससी के लिए कौन सा ज़्यादा बेहतर है, सरकारी नौकरी, कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स, टीचर बनना है अगर आपको तो उसके लिए ज़्यादा कौन सा कोर्स जो है वो बेहतर रहने वाला है। तो ये सारी तमाम बातें हम करेंगे इस वीडियो के अंदर। उससे पहले मैं आपको बता दूं कि आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें ताकि हमारा मोटिवेशन बढ़ता रहे और हम ऐसे ही आपके लिए कंटेंट लाते रहें। तो आगे बढ़ते हैं। तो आपको बताना चाहूंगा कि अगर आपकी कोई भी क्वेरी हो तो आप इंस्टाग्राम पे मुझे मैसेज कर सकते हैं। मेरा यूजर नेम आप सभी के सामने लिखा हुआ है, कुछ भी ना समझ आया हो तो आप आके मुझसे वहां भी पूछ सकते हैं। वीडियो को ज़्यादा लंबा नहीं रखूंगा, कम से कम शब्दों में ज़्यादा से ज़्यादा आपको बातें समझाने की कोशिश करूंगा। तो सबसे पहले BA honours के बारे में अगर हम बात करें, आप ऑनर्स पोल साइंस ऑनर्स में जा सकते हो, हिस्ट्री ऑनर्स में जा सकते हो, ठीक है, इकोनॉमिक्स ऑनर्स में जा सकते हो, साइकोलॉजी ऑनर्स में जा सकते हो, फिलोसफी ऑनर्स में जा सकते हो, ठीक है, बहुत सारे ऑनर्स होते हैं। हिंदी ऑनर्स में जा सकते हो, इंग्लिश ऑनर्स में जा सकते हो, संस्कृत ऑनर्स में जा सकते हो। ऑनर्स का मतलब होता है कि किसी भी एक चीज को उसके बेस्ट से बेस्ट तरीके के रूप में सीखना, यानी कि आप अगर पोल साइंस ऑनर्स में जाते हो तो आप पोल साइंस के विद्वान बन के लौटोगे वापस। आप इतना डीप पोल साइंस को पढ़ लोगे कि आपको शायद ही कोई और कोर्स में पढ़ाया गया हो आज तक इतना। हिस्ट्री में जाओगे तो इतनी डीप हिस्ट्री पढ़ लोगे कि उसका विद्वान बन जाओगे, ठीक है। ऑनर्स का मतलब ही यही है कि ये आपको एक सब्जेक्ट की बहुत डीप नॉलेज देता है और आप उसमें स्पेशलाइज्ड हो जाओगे पर्टिकुलर सब्जेक्ट के अंदर जिसमें भी आप ऑनर्स करोगे। आप आगे रिसर्च वर्क में जाना चाहते हो, हायर स्टडीज में, अगर आप चाहते हैं प्रोफेसर बनना या आप उस सब्जेक्ट को बहुत डीप ज्यादा पढ़ना चाहते हो, है ना, पर्टिकुलर सब्जेक्ट को, तो आप BA honours के लिए जरूर जाएं। अगर आप किसी एक सब्जेक्ट को बहुत ही अच्छा पसंद करते हैं, पोल साइंस ऑनर्स आपका फेवरेट है, आप चाहते हैं आपका करियर भी आप उसी में बनाना चाहते हो पोल साइंस ऑनर्स, मतलब पोल साइंस से रिलेटेड फील्ड्स में, तो आप पोल साइंस ऑनर्स को कर सकते हो। ऑनर्स कोर्स यहाँ पे आपके लिए सूटेबल है। लेकिन अब BA programme में क्या होता है वो मैं आपको आगे बताऊंगा। ऑनर्स में आपको इतना समझ आ गया है तो आगे कोर्स स्ट्रक्चर जो है BA honours का, आप अगर पोल साइंस ऑनर्स में जाते हो, हिस्ट्री ऑनर्स में जाते हो, हिंदी ऑनर्स में जाते हो, कोई भी ऑनर्स है, आपको चार सब्जेक्ट दिए जाते हैं, जिसमें से जो पहले दो सब्जेक्ट होते हैं पेपर वन और पेपर टू, ये वो होते हैं जिसमें आप ऑनर्स कर रहे हो। अगर आप फॉर एग्जांपल हिस्ट्री ऑनर्स में गए हो तो शुरू के जो दो पेपर हैं या दो सब्जेक्ट हैं वो हिस्ट्री से रिलेटेड होंगे। पोल साइंस ऑनर्स कर रहे हो तो शुरू के दो जो पेपर हैं वो पोल साइंस से रिलेटेड होंगे। हिंदी ऑनर्स कर रहे हो तो शुरू के दो जो हैं वो हिंदी से रिलेटेड होंगे। I hope आपको समझ में आ गया होगा। फिर जेनरिक इलेक्टिव सब्जेक्ट तीसरा होता है, ये वो सब्जेक्ट होता है जो कि आपके ऑनर्स पेपर से अलग होना चाहिए। फॉर एग्जांपल आपने पोल साइंस में ऑनर्स लिया है तो शुरू के दो पेपर पोल साइंस के और जेनरिक इलेक्टिव जो सब्जेक्ट होगा, इसमें आपको बहुत सारे सब्जेक्ट दिए जाएंगे सेलेक्ट करने के लिए। आप पोल साइंस को छोड़कर कोई भी ले सकते हो। आपका जो मेन कोर्स है वहां से आप सब्जेक्ट नहीं लोगे। जेनरिक इलेक्टिव का मतलब ही यही होता है कि पोल साइंस तो आपने पढ़ ही रहे हो, आप मेन है, आप हिस्ट्री ले सकते हो इसमें, आप इकोनॉमिक्स ले सकते हो, ठीक है, हिंदी ले सकते हो, तो ये जेनरिक इलेक्टिव होता है। फिर एईसीसी होता है, एबिलिटी इनहेंसमेंट, ठीक है, कोर्स होता है ये। इसके अंदर क्या होता है कि भाई आपको ईवीएस पढ़ाई जाती है जब आप जाओगे, ठीक है, एनवायरमेंटल स्टडीज पढ़ाई जाती है, इंग्लिश कम्युनिकेशन पढ़ाया जाता है फर्स्ट ईयर के अंदर। तो ये फर्स्ट ईयर का स्ट्रक्चर कुछ इस तरीके से अभी तक रहा है, मतलब इसका रहता है जो मैंने आपको अभी बताया ऑनर्स का, ठीक है। ऑनर्स में आप इस तरीके से पढ़ने वाले हो। अब BA programme के अंदर क्या होता है, देखो, good knowledge of all subject. BA programme आपको लगभग सभी सब्जेक्ट्स की अच्छी खासी नॉलेज दे देगा, ठीक है। यहाँ पे क्या था ऑनर्स में कि आपको एक सब्जेक्ट की डीप नॉलेज मिल रही है, पोल साइंस के दो दो पेपर हैं। लेकिन BA programme में क्या होगा, आपको कॉम्बिनेशन में कोर्स दिया जाएगा। जैसे कि फॉर एग्जांपल आपको हिस्ट्री और पोल साइंस पढ़ना पसंद है तो आपको हिस्ट्री और पोल साइंस के कॉम्बिनेशन में एडमिशन ले ली, मतलब आपको लेना पड़ेगा। आपको पोल साइंस और इकोनॉमिक्स पसंद है तो आप पोल साइंस और इकोनॉमिक्स को अपने दो मेन सब्जेक्ट रख सकते हो। जैसे यहाँ पे आपने देखा कि ऑनर्स के अंदर जो दो मेन सब्जेक्ट हैं वो वही होते हैं जिसमें आप ऑनर्स कर रहे हो। BA programme में क्या है कि जो आप अपने दो कॉम्बिनेशन लोगे, ठीक है, हिस्ट्री प्लस फिलोसफी, तो ये आपके दो मेन सब्जेक्ट रहने वाले हैं जो कि आप तीनों सालों को, मतलब तीनों साल तक इनको पढ़ने वाले हो, ठीक है। और ये आपका अभी तक जो स्ट्रक्चर है जो चल रहा था वो मैं आपको बता रहा हूँ। तो कॉम्बिनेशन सब्जेक्ट्स होते हैं यहाँ पे, ठीक है, history plus pol science, economics plus English, Hindi plus philosophy, ये आपकी पूरी मेरिट लिस्ट में लिखा होता है। या जब आप फॉर्म फिल करोगे तो वहां पे भी आप इसके ऑप्शन को देख सकते हो। तो BA programme क्या है, एक फ्लेक्सिबल कोर्स है। मैं अपनी बात करूं तो मैंने भी हिंदू कॉलेज से, नॉर्थ कैंपस से BA programme से अपनी ग्रेजुएशन की है, ठीक है, 2022 में अभी मेरी कंप्लीट हुई है। और BA programme to be honest मुझे काफी अच्छा लगा। मैंने जिस टाइम पे एडमिशन लिया था मेरा ba honours में भी हो रहा था, लेकिन मैंने BA programme में एडमिशन लिया। अब इसका रीजन यही था कि एक तो मुझे ज्यादा से ज्यादा सब्जेक्ट्स पढ़ना पसंद है, मैं चाहता था कि मेरी जो जनरल नॉलेज है वो ज्यादा से ज्यादा सब्जेक्ट्स की हो, ठीक है। यहाँ पे ऑनर्स में आपको एक सब्जेक्ट के बारे में बहुत डीप पढ़ाया जाएगा, लेकिन मैं चाहता था कि एक ही सब्जेक्ट को बहुत ज्यादा डीप ना पढ़ते हुए लगभग सभी सब्जेक्ट जो होते हैं हमारे कॉमन, उनकी नॉलेज होनी चाहिए जनरल, ठीक है। तो ये मेरा पर्सपेक्टिव था। हो सकता है आपको भी ये चीज पसंद हो, हो सकता है आपको एक सब्जेक्ट पढ़ना बहुत ज्यादा पसंद हो, ठीक है। तो आपको यहाँ पे थोड़ा थोड़ा हर चीज के बारे में पढ़ाया जाता है BA programme के अंदर, आपको एक ही सब्जेक्ट के अंदर बाउंड करके नहीं रखा जाता। फ्लेक्सिबल इन द सेंस आपके एग्जाम्स होते हैं, सिलेबस इतना ज़्यादा कॉम्प्लेक्स नहीं होता, आप मतलब अच्छे से याद कर सकते हो और सब कुछ आप अच्छे से लिख सकते हो। ऑनर्स में माना जाता है कि थोड़ा सा सिलेबस कॉम्प्लेक्स होता है, डीप ज़्यादा होता है, ठीक है, और थोड़ा सा वहाँ पे क्या होता है कि आपको मेहनत ज़्यादा करनी पड़ती है, जबकि BA programme इसके कंपैरिजन में थोड़ा सा फ्लेक्सिबल माना जाता है, ठीक है। यहाँ तक आपको अगर समझ में आ गया है तो आगे बढ़ते हैं। BA programme का अब जो कोर्स स्ट्रक्चर है, ठीक है, उसमें मैंने आपको बताया कि कॉम्बिनेशन में पढ़ाया जाता है आपको। कॉम्बिनेशन जो आपके होते हैं जैसे हिस्ट्री हो गया प्लस दूसरा सब्जेक्ट जो है आपका पोल साइंस हो गया, हिस्ट्री प्लस पोल साइंस आपके दो मेन सब्जेक्ट हैं। तीसरा जो सब्जेक्ट होगा वो आपका एमआईएल का होता है। एमआईएल का मतलब होता है मॉडर्न इंडियन लैंग्वेज। इसमें आपको हिंदी, तमिल, तेलुगु, संस्कृत और बहुत सारी ऐसी और भी लैंग्वेजेस हैं जिसमें आप एमआईएल को सेलेक्ट कर सकते हो, इंग्लिश, हिंदी वगैरह, ठीक है। सो एमआईएल आपका लैंग्वेज सब्जेक्ट होता है और ये लैंग्वेज सब्जेक्ट ऑनर्स में आपको नहीं मिलता। एईसीसी का सब्जेक्ट जो ऑनर्स में होता है बिल्कुल एज it is यहाँ पे भी होता है, वही ऑनर्स वाला सब्जेक्ट जो आपको BA programme में भी पढ़ने को मिलता है, ईवीएस और इंग्लिश एईसीसी जो मैंने आपको पीछे बताया था, एबिलिटी एनहेंसमेंट कोर्सेज, ठीक है। सो ये BA programme के अंदर आपके चार सब्जेक्ट होते हैं। पोल साइंस ऑनर्स के अंदर भी आपके जो है चार सब्जेक्ट होते हैं। सो ये सारी अभी तक तो मैंने आपको कंपैरिजन बता दिए हैं स्ट्रक्चरल कि क्या क्या इसमें होता है, कि कहाँ ज्यादा पढ़ना है कहाँ कम पढ़ना है। अब बात अगर करें हम भाई यूपीएससी के लिए कौन सा अच्छा है, तो भाई मेरी नज़र में दोनों अच्छे हैं। अब ये आपके ऊपर कैंडिडेट पे डिपेंड करता है। अगर आप ऐसे कैंडिडेट हो जिसको एक सब्जेक्ट पढ़ना बहुत पसंद है, आप ऑप्शनल के लिए जाना चाह रहे हो, बहुत ज़्यादा अच्छे से आपकी तैयारी हो जाए, तो आप पोल साइंस ऑनर्स ले सकते हो, हिस्ट्री ऑनर्स ले सकते हो, इकोनॉमिक्स ऑनर्स ले सकते हो। आप ऐसे स्टूडेंट हो जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स देते रहना चाहते हो, टीचिंग लाइन में जाना चाहते हो स्कूल लेवल पे, और आप चाहते हो छोटे मोटे जितने सरकारी नौकरी के एग्जाम्स होते हैं इसकी भी तैयारी चलती रहे और आपको आपका कोर्स भी हेल्प करे, तो BA programme आपके लिए बेस्ट रहेगा, क्योंकि BA programme आपको ज़्यादा से ज़्यादा सब्जेक्ट ऑफर करेगा। It means ज़्यादा से ज़्यादा <clears throat> जो आपकी जीएस की नॉलेज है वो बढ़ेगी। और ba honours क्या है, आपको ऑप्शनल के लिए काफ़ी अच्छा रहेगा, क्योंकि ऑप्शनल में क्या होता है, आपको डीप नॉलेज होनी चाहिए उस सब्जेक्ट की यूपीएससी के लिए। सो ba honours आपको बहुत ज़्यादा डीप में उस सब्जेक्ट को पढ़ा देता है। एट the end आप उस सब्जेक्ट के ही विद्वान बन जाते हो। सो क्या है कि भाई डजेंट मैटर, क्योंकि आपको भाई देखो जरूरी नहीं है कि जो ऑनर्स करता है वहीं से ही आईएएस बनते हैं, या जो प्रोग्राम करता है वहीं से ही सब कुछ होता है। आपको पढ़ना सब पड़ेगा। ग्रेजुएशन में आपने जो पढ़ा सो पढ़ा। लोग बीटेक करके भी आते हैं यूपीएससी देने, सो बीटेक का सिलेबस नहीं आता उनका, ठीक है, वो भी शुरू से पढ़ते हैं पूरा जीएस जीके जितना भी कुछ होता है सभी को पढ़ना पड़ता है। सो यही था, ठीक है, कि आपके ऊपर भी ये डिपेंड करता है। अगर आप ऐसे स्टूडेंट हो कि भाई जिसको ज़्यादा से ज़्यादा, जैसे स्कूल टाइम में क्या होता है कि कुछ बच्चे होते हैं जिनको सारे सब्जेक्ट पढ़ना पसंद होते हैं, है ना। जैसे मैं अपनी बात करूं हिस्ट्री, पोल साइंस, ज्योग्राफी मुझे पसंद थे, मुझे किसी एक सब्जेक्ट में ही सिर्फ इंटरेस्ट नहीं, मुझे सभी में बराबर इंटरेस्ट था, तो मैं इसीलिए BA programme के लिए गया। हो सकता है आप ऐसे बच्चे हो जिसको हिस्ट्री बहुत पसंद हो, तो आप हिस्ट्री के लिए जाइए। आप अगर प्रोफेसर की लाइन में जाना चाहते हो आगे, ठीक है, नेट जेआरएफ क्लियर करके आप प्रोफेसर बनना चाहते हैं, और अगर पीएचडी वगैरह के लिए जाना है, किसी एक सब्जेक्ट में बहुत डीप नॉलेज आपको लेनी है, तो आपके लिए ऑनर्स बना हुआ है, ठीक है। ऑनर्स प्रोफेसर लेवल तक पढ़ाना चाहते हो तो ऑनर्स में जाओ, टीचिंग लेवल स्कूल तक रखना है तो आप BA programme के लिए जाओ, आपको फायदा मिलेगा वहाँ पे, ठीक है। सो यही सारी बातें थी BA honours versus BA programme की। मैं BA programme से हूँ तो मैं ये नहीं कहूँगा कि भाई बायस्ड हो गए कि BA programme ही अच्छा है आप उसमें जाइए। मैंने ये डिसीजन आपके ऊपर भी छोड़ा है कि अगर आप ऐसे स्टूडेंट हो जिसको ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें पढ़ना पसंद है तो आप BA programme में जाओ, बेस्ट है आपके लिए। अगर आप ऐसे स्टूडेंट हो कि एक सब्जेक्ट में डीप नॉलेज लेनी है, रिसर्च फील्ड में जाना है, आगे हायर स्टडीज़ के लिए जाना है, तो आप ऑनर्स के लिए जाइए, ठीक है। सो यही था आज की इस वीडियो में। अगर अच्छी लगी हो वीडियो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें और लाइक करें ज़्यादा से ज़्यादा, और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं वीडियो कैसी लगी। जय हिंद, जय भारत, बहुत बहुत धन्यवाद।